नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज फिर एक बार चीमा साहब का वीडियो है और चीमा जी बेचारे अजित डोवल से बहुत परेशान लग रहे हैं। तो आपको सबको पता है कि ताजिकिस्तान में या कहाँ पे एससीओ की जो एनएसए लेवल की मीटिंग चल रही है, वहाँ पर अजित डोवल साहब गए और वहाँ पर जो उन्होंने बयान दिए हैं, क्योंकि एससीओ की बिजनेस करने की मीटिंग थी और इसमें एनएसए लेवल की मीटिंग चल रही थी, उसके बाद पाकिस्तान को लगी है बहुत भयंकर मिर्ची। तो टाइटल है Ajit Doval targets Pakistan in SCO meeting, India in no mood to engage with Pakistan. तो ये भी आप सबको पता है कि भाई पाकिस्तान से लगातार ये संकेत दिए जा रहे हैं कि हम ट्रेड बहाल करना चाहते हैं, हम ऐसा करना चाहते हैं, हम वैसा करना चाहते हैं। लेकिन हुआ यह है कि चूंकि ट्रेड पाकिस्तान ने बंद किया ताव में आकर, तो अब भारत कह रहा है कि करते रहो। उधर जयशंकर साहब का आपने बयान सुना ही, मुस्कुरा गए बेचारे, तो बहुत था वही। अच्छा, जयशंकर साहब से याद आया, जयशंकर साहब के उस मुस्कुराने पे तो ये पाकिस्तान के जो बड़े इंटेलेक्ट है हसन निसार साहब, उनको बड़ी मिर्ची लगी भाई साहब, उनको बड़ी मिर्ची लगी। किसी टीवी शो में थे और वो क्लिप मिलेगी तो लगा दूंगा। बौखलाए हुए हैं एस जयशंकर पर भाई साहब वो। लेकिन ठीक है भाई, आप बौखलाते रहिए, हम तो वही करेंगे जो हमारे फायदे के लिए है। एस जयशंकर आपके हिसाब से नहीं चलेंगे, आपके डिक्टेशन से नहीं चलेंगे, पाकिस्तानी डिक्टेशन से। चलिए तो चीमा साहब को देखते हैं कि चीमा साहब क्या बातें कर रहे हैं।
आ, दोस्तों आज मैं सेंट्रल एशिया के अंदर एक एनएसए लेवल की मीटिंग हो रही है, उस पर बात करना चाह रहा हूँ। बड़ा इंटरेस्टिंग है इस सेंस में कि अगर आप ये देखें कि frankly speaking, to be frank enough, Pakistan के अंदर हमें नहीं पता चलता दुनिया में क्या हो रहा है और इस खित्ते में क्या हो रहा है। हमें इंटरनेशनल मीडिया देखना पड़ता है कि क्या हो रहा है। हमें नहीं पता चलता कि हम कहाँ खड़े हैं और दुनिया कहाँ खड़ी हुई है। अब ये जो एनएसए लेवल की मीटिंग हो रही है, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स लेवल की मीटिंग हो रही है अस्ताना कजाकिस्तान के अंदर, और अब ये एससीओ की मीटिंग है, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, जितने भी ममालिक एससीओ के रुकन हैं वो इस मीटिंग में हैं। बड़ा इंपॉर्टेंट डिस्कशन है जिसके अंदर भारत किसी मूड में नज़र नहीं आ रहा पाकिस्तान के साथ इंगेज करने में, और लगता ये है कि भारत एक टफ लाइन ले रहा है जिसको शायद बहुत सारे पाकिस्तानी तो अंडरस्टैंड ना करते हों, वो समझते हों कि खैर है, कोई बात नहीं, देखी जाएगी, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि इसके फ्यूचर इम्पैक्ट क्या होंगे। इस मीटिंग के अंदर जो एनएसए नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं भारत के अजीत डोवल साहब, उन्होंने वही इशू हाईलाइट किए हैं जो इंडिया के नेशनल इंटरेस्ट में हैं और वो सीधे पिन पॉइंट होते हैं पाकिस्तान की तरफ। सो, एक तो ठीक है, इसमें पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन हुए हैं, इंडिया के अंदर होने वाले हैं, तो एक तो वो माहौल है। लेकिन आपको लगेगा नहीं कि इंडिया के अंदर मूड चेंज हो रहा है। Starting from prime minister Modi की uh, जो ट्वीट आई थी, देन अभी आप देखें डॉक्टर जयशंकर जहाँ जा रहे हैं वो यही कह रहे हैं कि जी दिस टेररिज्म जो है वो that's an instrument of policy है उनका, trade by day and terrorism by night, इस तरह की वो चीज़ें बोल रहे हैं। अभी uh, जो ये चीज़ें हैं, देन आपको पता है कि इंडिया के जो डिप्लोमेट्स हैं इस्लामाबाद में, उन्होंने पाकिस्तान के जो फॉरेन मिनिस्टर की जो अफ्तार डिनर है उसमें वो नहीं आए, गिविंग अ मैसेज के एक uh, uh, या तो वो कोई ऐसा तासुर नहीं उनको पॉलिटिकली कहा गया होगा दिल्ली से कि आपने ऐसा तासुर नहीं देना कि जिससे ये पैगाम जाए इंडिया के अंदर कि इंडिया पाकिस्तान के साथ गुडी गुडी होना चाहता है। सो या तो उनको ये कहा गया है और या फिर को बहुत बड़ा होने वाला है कि ऑलरेडी एक टफ पोजीशन एट डिस्टेंस कर ली है, बिकॉज नॉर्मली आपकी एम्बेसी दुनिया के जिस मुल्क में भी हो और वहाँ की जब आपको कम अज़ कम फॉरेन ऑफिस बुलाए या फॉरेन मिनिस्टर बुलाए तो आप जाते हैं वहाँ पे, आप वहाँ पे जाते हैं वहाँ पे। तो उन्होंने पूछा होगा, ठीक है, उनसे बहुत सारे अपने जो लीडरशिप से पूछा होगा दिल्ली से, और इधर जो इस्लामाबाद के अंदर हाई कमीशन है उन्होंने डिसाइड किया होगा कि नहीं हमें नहीं जाना, on the advice of New Delhi. Doctor Jaishankar के ऑफिस ने उनको बताया होगा या हो सकता है एनएसए लेवल पे बुलाया होगा। सो अमूमन मुझे याद है कि वो एक क्लोज इंगेजमेंट रखते हैं, बल्कि वो अफ्तार पार्टियां भी होस्ट करते हैं, आ, लेकिन because of elections in India ये सारा कुछ वो नहीं कर रहे। I am not sure about वो क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे, but I am just trying to gather the information जो मुझे थोड़ी सी नज़र आ रही है। एंड देन फिर ये अभी फॉर एग्जांपल जो एन एस ए डोवल साहब जो हैं, uh, उनकी जो लैंग्वेज है मैं उसको अगर आपके सामने एक्सप्लेन करूं, वो लैंग्वेज है जो कि डायरेक्टली यू नो ये जो एससीओ की सेटिंग है इसमें आप बायलैटरल किसी को नहीं कर सकते, आपने एक मल्टीलैटरल अरेंजमेंट है and you have to address the challenges which are for every country. लेकिन इंडिया जो लैंग्वेज यूज़ करता है वो डायरेक्टली पाकिस्तान को टारगेट कर रहा है। I am just trying to tell you कि एटमॉस्फेयर क्या है। सो, वो कह रहे हैं कि जो परपिट्रेटर्स ऑफ टेररिज्म है uh, उनके साथ इफेक्टिवली एंड एक्सपीडिशियसली उनको डील किया जाए, और particularly particularly cross border terrorism. Now अब ये जो चीज़ है ना, ये cross border terrorism, this is purely an Indian view for Pakistan कि जी ये क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म है। इंडिया ने इतना इस पे बोला, इतना बोला, इतना बोला कि नाउ उन्होंने इसको डिनोट कर दिया। ठीक है जी। अब
नहीं तो इसमें क्या गलत है? क्या क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म नहीं हो रही है हमारे यहाँ? क्या पाकिस्तानी आतंकवादी हमारे यहाँ हमले नहीं करते हैं? अभी हमने तो चलिए कि जम्मू कश्मीर के एक रीजन में ही कंटेन कर दिया है, वहां पर भी पाकिस्तानी आतंकवादी आ रहे हैं, घुसपैठ कर रहे हैं, उनको न्यूट्रलाइज किया जा रहा है। क्या कसाब पाकिस्तानी नहीं था? क्या आप इससे इनकार कर सकते हैं? क्या वो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म नहीं था? मुंबई पर अटैक, उरी पर अटैक नहीं था, पठानकोट पर अटैक नहीं था?
हम उसके विक्टिम हैं क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म के, और हमसे बेहतर और कौन जानता है। तो अगर हम क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म के विक्टिम हैं तो हम तो हर मंच पर यह बात उठाएंगे। और ये बात बिल्कुल सही है कि दिन में बिजनेस और रात में टेररिज्म नहीं चल सकता। और पाकिस्तान को ये समझना पड़ेगा, पाकिस्तान को अगर वाकई भारत से संबंध अच्छे करने हैं तो अपने यहाँ के हर एक जो एक सौ उनतालीस, एक सौ चालीस यूएन डेजिग्नेटेड टेररिस्ट हैं उनका नामो निशान मिटाना पड़ेगा। जिस तरह वो अननोन गनमैन के जरिए हो रहा है, वो अननोन गनमैन आईएसआई हायर कर ले और सबको ठिकाने लगवाए, उसके बाद ही बातचीत होगी। वरना आप अपने घर रहिए, हमें हमारे घर रहने दीजिए। और हम चूंकि आपके क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म से हम पीड़ित हैं, विक्टिम हैं, तो हम ये आवाज़ उठाएंगे, आपको आइसोलेट करेंगे। डिप्लोमेटिकली यही सही रास्ता है और ये हमारा हक है, तो हम कर रहे हैं। भाई आप में प्रॉब्लम होगी तभी तो आप फंसेंगे, अगर आप में प्रॉब्लम नहीं होगी तो आप फंसेंगे नहीं। और अगर आप फंस रहे हैं, आप आइसोलेट हो रहे हैं, इट मींस कि आप में प्रॉब्लम है। और दुनिया के सामने आपका चेहरा हम लाकर रहेंगे डिप्लोमेटिकली, और हम उसमें बहुत हद तक कामयाब हो चुके हैं। कोई पाकिस्तानी ये कहता रहे कि नहीं जी हम तो बिल्कुल पाक साफ हैं, ऐसे वैसे हैं, तो देखिए जब तक आपके अंदर खोट नहीं होगी, सामने वाला कितनी भी आवाज उठाता रहे, कितने भी कुछ कहता रहे, आप दोषी साबित नहीं हो जाते। लेकिन अगर आपके अंदर खोट है, गलती है, तो आप साबित होंगे, और पाकिस्तान के साथ हो रहा है।
जारी बात है ये कजाकिस्तान के अंदर हो रहा है, ठीक है जी। अ, और एक तो वो ज़ारी उन्होंने ये पाकिस्तान के ऊपर बात की है और टकावी उन्होंने बात की है। अब ये जो अ, मैं आपको यहाँ पे एक और बात भी बताऊँ, पाकिस्तान का नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र ही कोई नहीं है, एन एस ए कोई नहीं, पता नहीं वहाँ सेक्रेटरी सेक्रेटरी हमारा कोई चला गया होगा, आई डोंट नो कौन गया है वहाँ पे, लेकिन हमारा वहाँ पे हमारा नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र ही कोई नहीं। हम किसी को इस काबिल ही नहीं समझते कि वो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हो। दरअसल हमारे मुल्क के अंदर जो प्रॉब्लम है ना वो ये है कि पावर शेयरिंग जो है ना ये बड़ा कॉम्प्लेक्स चीज़ बन गया हुआ है। एस्टैब्लिशमेंट चाहती है कि उसके सिस्टम के अंदर पेनिट्रेशन हो, एस्टैब्लिशमेंट चाहती है कि वो सिस्टम के अंदर आए। जो पॉलिटिकल क्लास है वो मजबूरन एस्टैब्लिशमेंट को स्पेस तो दे देती है, लेकिन वो एक फ्रिक्शन और वो चीज़ जो है वो रहती है, वो चीज़ फ्रिक्शन ख़त्म नहीं होती, ठीक है ना जी। अ, और ये चीज़ें मैं समझता हूँ कि दे आर देयर। और अब वो अ, इसीलिए हमने अपना एन एस ए लाए नहीं। लास्ट टाइम मोईद यूसुफ साहब पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र थे, वो जिधर भी जाते थे वो कहते थे नहीं ऐसा इंडियन से नहीं मिलना, हमने इंडियन से बात नहीं करनी। लेकिन ये तो चलो एस सी ओ लेवल का प्लेटफॉर्म है, इस पर तो मिलना ही मिलना होता है, आना होता है, लेकिन मुलाकात नहीं करते और एक दूसरे को बड़ी टफ लाइन देते हैं, इंडियंस भी पाकिस्तान को और पाकिस्तान भी इंडिया को। सो ये जो मैं आपको एटमॉस्फेयर बता रहा हूँ कि जिसमें डॉक्टर जयशंकर भी टफ लाइन ले रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर मोदी ने भी, और साढ़े पंजाबी के अंदर रुखी जी ट्वीट की थी, मतलब ड्राई से ही ट्वीट की उन्होंने, ठीक है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी ड्राई से जवाब दिया उनको, छोटे सी ट्वीट का छोटा सा जवाब, और अमूमन ऐसे नहीं होता है। बहरहाल तो ये मुझे ऐसा लगता है there is something which is on the way, जिसमें पॉलिटिकल क्लास जो भारत की है वो समझती है, और इन्होंने इस हवाले से वो कहते हैं ज़रा टफ लाइन लें ताकि इंडिया की जो अपोजिशन है वो किसी किस्म की कोई स्पेस ना क्रिएट कर सके, वो कोई ऐसा माहौल ना पैदा हो सके जिसमें ये कहा जाए कि शायद इंडिया पाकिस्तान के साथ इंगेज होना चाहता है या मिल रहा है या एक गुडी गुडी हो रहे हैं। अब ये जो है वो कहते हैं डॉक्टर जो एन एस ए डोवल कहते हैं जी डबल स्टैंडर्ड्स हैं, ये ख़त्म होने चाहिए। सो डबल स्टैंडर्ड्स का वर्ड भी उन्होंने पाकिस्तान के लिए रखा हुआ। वो कैसे, वो कहते हैं जी आपने जो, जो दहशतगर्द अफ़गानिस्तान वाली साइड पे हैं आप उनको सही समझते हैं दहशतगर्द और उनको लड़ते रहते हैं, और जो कश्मीर वाली साइड पे हैं उनको आप दहशतगर्द नहीं समझते। सो उनका ये, ये एक डेफिनेशन है। अब ये वो जब बायलैटरली बात करेंगे किसी के साथ तो ऐसे ही करेंगे, पाकिस्तान का नाम लेंगे, लेकिन ये क्योंकि मल्टीलैटरल सेटिंग है तो इसमें आप डायरेक्ट मुल्क का नाम नहीं लेते, ये मना है वहाँ पे, ठीक है। एंड then उन्होंने कहा जी डबल स्टैंडर्ड बंद होने चाहिए, स्पॉन्सर्स, फाइनेंसर्स, फैसिलिटेटर्स। ये स्पॉन्सर, फाइनेंसर, फैसिलिटेटर जब एफ ए टी एफ था और उसमें डिस्कशन थी तो ये वही चीज़ है। और इंडिया आपको पता है एक बड़ी टफ लाइन लेता था उसमें एफ ए टी एफ के अंदर भी, just to give a message to Pakistan कि भाई ये नहीं होना चाहिए। एंड then अगर आप इसे थोड़ा सा आगे जाएं तो आपको ये भी पता चलेगा कि डॉक्टर जो क्या नाम है उनका एन एस ए डोवल साहब जो हैं वो यहाँ पे नहीं रुके। उन्होंने कहा जी कि ये जो बहुत सारे ऐसे टेररिस्ट ग्रुप्स हैं जो कि एस सी ओ रीजन में ऑपरेट कर रहे हैं, ठीक है जी। सो एस सी ओ में आपके सारे सेंट्रल एशिया भी है, पाकिस्तान भी है, ईरान भी है, उसमें और भी जो सेटिंग में ममालिक हैं, तो वो कहते हैं जी कि ये एस सी ओ जो रीजन में ऑपरेट कर रहे हैं, जिसमें उन्होंने नाम लिया अलकायदा का और उसके साथ साथ दाइश का, I S I S का लिया, उन्होंने I S के का नाम नहीं लिया because this is what I think right. And then Lashkar Taiba and Jaish Mohammed. So Lashkar Taiba and Jaish Mohammed are these two terrorist organizations which India says कि जी ये हमारे रिलेटेड मामलात हैं, और जो अलकायदा और I S I S है ये ठीक है, ये ट्रांस नेशनल टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, यू एन एस सी ने इनको डेजिग्नेट किया हुआ है, बाकी तो लश्कर को दोनों को किया हुआ है, लेकिन दिस इज़ व्हाट इंडिया ने ये करवा ली हुई हैं चीज़ें। सो वो प्योरली टारगेट कर रहे हैं इस हवाले से, ठीक है। और देन
आप कह रहे हैं कि इंडिया ने करवा ली हैं ये चीज़ें, ये करवाई नहीं गई हैं, ये हुई हैं, क्योंकि इसमें सच्चाई है। करवाना होता है कि मैंने आपसे अपना काम अपने मुताबिक करवा लिया, तो भारत ने अपना काम अपने मुताबिक नहीं करवाया है। चूंकि आपने वो काम किया है इसलिए हम बाई लॉ बाई रूल गए हैं और उसको डेजिग्नेट करवाया है।
सर डॉक्यूमेंट्स में आप भारत को नहीं पकड़ सकते, कूटनीति यही कहती है सर। कागज पर हम बहुत मजबूत होते हैं, कागज के मामले में आप हमें दाएं बाएं नहीं कर सकते। कागज यानी कि सबूत, तो हम हमेशा सबूत लेकर होते हैं हाथ में, कागज होता है हमारे हाथ में, ये देखिए ये है सबूत। अब पाकिस्तान कहता रहे, पाकिस्तानी कहते रहे, आपको लगता है कि साजिश हो रही है। भाई तो आप अगर किसी के खिलाफ साजिश करोगे तो वो छोड़ेगा? पहले आप साजिश करना बंद करो तो आपके खिलाफ साजिशें अपने आप बंद हो जाएंगी। जवाब तो देगा ना भारत, और जवाब भारत दे रहा है, डिप्लोमेटिकली भी दे रहा है और बाकी बिजनेस के हवाले से भी दे रहा है। अभी तो ट्रेलर है सर, फिल्म अभी शुरू नहीं हुई है। फिल्म 2024 का इलेक्शन हो जाने दीजिए, जनरल इलेक्शन हमारे, उसके बाद असली फिल्म शुरू होगी। मेरी बात याद रखिएगा दर्शकों, और पाकिस्तान के लोग आप भी याद रखिएगा। 2024 का इलेक्शन खत्म हो जाने दीजिए, रिजल्ट आ जाने दीजिए, नई सरकार बन जाने दीजिए, असली फिल्म उसके बाद शुरू होनी।
देन वो सारी की सारी एन एस ए डोवल साहब की जो जो टेररिज्म की डेफिनेशन है या उनके जो कंसर्न्स हैं, they are related to Pakistan. For example, अब वो कहते हैं जी कि ये जो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होता है जो दहशतगर्द जमातें करते हैं,
तो इसमें गलत क्या है? क्या अफगानिस्तान हमारे यहाँ आके टेररिज्म कर रहा है? क्या बांग्लादेश हमारे यहाँ आके टेररिज्म कर रहा है? हाँ, वो रोहिंग्या वाले एक दो हैं, लेकिन वो उतना बड़ा नहीं। क्या श्रीलंका कर रहा है? क्या भूटान कर रहा है? क्या नेपाल कर रहा है? कोई नहीं कर रहा टेररिज्म। अगर कर रहा है इस पूरे रीजन में, पाकिस्तान कर रहा है। अभी देखिए, अब ईरान फिर छोड़ेगा नहीं। अभी जैश अदल जो पाकिस्तानी सरजमी का इस्तेमाल करते हैं, जो पाकिस्तानी सरजमीन में है, जिन पर उन्होंने अटैक किया था ईरान वालों ने, उन्होंने फिर से ईरान पर अटैक किया है। उनके कई लोग मारे हैं, आईआरजी जो गार्ड्स हैं उनके, उनको लोगों को मारा है। मैंने बोला था ना कि ईरान से मामला अभी ठंडा नहीं हुआ है और इसका बदला ईरान लेगा। वो पाकिस्तानी ज़मीन पर है। ईरान की तरफ से बार बार कहा गया है कि जैश अदल के लिए आप कार्रवाई करिए पाकिस्तान से, पाकिस्तान नहीं कर रहा है और फिर इन्होंने अटैक कर दिया है, उसके लोग मारे गए हैं और आपको लगता है कि ईरान छोड़ देगा? लेट्स सी क्या होता है। तो पाकिस्तान इसमें भी डबल क्रॉस कर रहा है और ईरान छोड़ेगा नहीं। तो जो लोग ये दावा कर रहे थे ना रिएक्शन चैनल पर बैठकर, नहीं नहीं अब तो ईरान में हो गया, सब हो गया, ऐसा हो गया, वैसा हो गया, अभी देखना ईरान क्या करेगा। मामला गर्म है गुरु, ठंडा नहीं हुआ है, सुलग रहा है।
ये इसको कैसे बंद करना है? और drones, cross border smuggling and weapons and drugs purely Pakistan. आपको याद है कि इंडिया का एक कंसर्न है ये, वो पाकिस्तान के बारे में कहते रहते हैं कि रिसेंटली पता आपको एक डीएसपी साहब भी हमारे लाहौर के पकड़े गए थे जो कि ड्रोन्स के ज़रिए इंडिया में ड्रग्स भेज रहे थे। अब वहाँ पे वो भी सारी बात है, इनके नेटवर्क होते हैं, क्या होते हैं, कैसे होते हैं, ये कैसे ऑपरेट करते हैं। लेकिन मुझे याद है एक डीएसपी था पाकिस्तान लाहौर पुलिस का, जिसका काम ही काउंटरिंग ड्रग्स कोई इस तरह का था, वो ड्रग्स को काउंटर करता था। लेकिन ज़ाहिर बात है ये जो काउंटर वाले लोग होते हैं ना एजेंसियों में, यही सबसे बड़े, जो जैसे हमारे पाकिस्तान में एक अदारा है नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो नैब, सबसे
माना ना आपने कि आपका डीएसपी पकड़ा गया इसमें ड्रग्स भेजने में, ये सबूत है ना कि आपके लोग मुलव्वस हैं, तो हमने कहाँ गलत बात कही, आप ही मान रहे हो। और ये तो नाटो की रिपोर्ट कहती है सर कि आपकी पुलिस नहीं, आपकी फौज भी, नाटो की रिपोर्ट है, आपकी फौज भी ड्रग्स तस्करी में है, नारकोटिक्स तस्करी में है, आपके फौज के लोग शामिल हैं, करोड़ों डॉलर बनाते हैं इससे और वो सारा भारत में भेजते हैं। आए दिन ड्रोन्स मारे जाते हैं हमारे पंजाब के इलाके में, जो ड्रग्स से भरे होते हैं, हथियारों से भरे होते हैं। और आपने अभी सबूत दे ही दिया कि आपका एक डीएसपी पकड़ा गया था, तो पाकिस्तानी तो खुद एक्सपोज हो जाते हैं ना। तो बताओ हमने क्या गलत बात कही है? क्या अजीत डोभाल साहब ने गलत बात कही है? क्या हो रहा है ना ये, तभी तो कही है, और इसका सबूत आपने ही दे दिए, नाटो ने ऑलरेडी दे दिए।
सबसे ज़्यादा करप्शन उसी में, वो अकाउंटेबिलिटी लोगों को करता है लेकिन पैसे लेके और ख़ुद अपने आप जेब को ठंडा करता रहता है। ये this is what largely blame is on them. I don't have any proof, I am not a investigative journalist or like this, but I'm an analyst, but I believe that this is what largely people have an opinion on this. And इसी तरह अब वो जो ये कह रहे हैं कि cross border smuggling, cross border smuggling जो है वो पाकिस्तान के रिलेटेड चीज़ है। हालांकि पाकिस्तान को भी इस चीज़ का प्रॉब्लम है when it comes to Afghanistan, ये स्मगलिंग, वेपन्स, ड्रग्स, लेकिन पाकिस्तान इस मसले को उस तरह नहीं उठाता जिस तरह इंडिया कंसिस्टेंटली उठाता। When it comes to Afghanistan हम खामोश रहते हैं, हम उसको सिर्फ और सिर्फ टीटीपी से लिंक कर देते हैं, अदर देन बियॉन्ड टीटीपी हम इन, इन तरह की चीज़ों को नहीं बोलते। बियॉन्ड टीटीपी जो है वो हम नहीं बोलते, हम कहते हैं और जो टीटीपी जो है ना बस वो एक प्रॉब्लम है, टीटीपी के अलावा हमें कोई अफगानिस्तान से प्रॉब्लम नहीं है। So we don't, so once you have to bring things, unless you bring things in your narrative, unless you bring thing in your bilateral and multilateral, those things do not make a point. हमें ये, हम ये कहते हैं, जैसे वो कहते हैं ना कि एक ही चीज़ नज़र आती है, एक ही चीज़ नज़र आ सकती, नज़र आती है और वो ये, ठीक है जी, कि भाई आप जो है ना वो करें, सिर्फ टीटीपी की बात करें और आप कोई बात ना करें। अब क्वेश्चन ये है कि ठीक है TTP is a terrorist organization, लेकिन हमें अफ़गानिस्तान के हवाले से ये एक कॉम्प्रिहेंसिव अप्रोच रखनी चाहिए related to drugs, related to smuggling, related to इस तरह की चीज़ों। सो इंडिया क्या करता है कि India smuggling, weapons, drugs cross border को इंटरनेशनलाइज करता है, हम इसको बायलैटरल्स में रखते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से वो चीज़ जहाँ पे भी अच्छा, इसमें एक एडवांटेज इंडिया को ये है कि in couple of in few forums we are together in at the multilateral setting. आजकल अफगानिस्तान किसी मल्टीलैटरल सेटिंग में नहीं है, लेकिन पाकिस्तान जो है वो उस उस अंदाज से वो नहीं करता जिस तरह अंदाज से माजी में कर रहा है। लेकिन यहाँ पे मेरा ख्याल है जो पाकिस्तान को बात करनी चाहिए थी, that should have been regarding Afghanistan. हमें अफ़गानिस्तान के हवाले से बात करनी चाहिए थी और कि वो हमारे साथ क्या कर रहे हैं। चाइना जो है उसने, पाकिस्तान ने तो देखें, पाकिस्तान आप किस तरह के लोग, आप किस तरह की लीडरशिप वहाँ पे भेज रहे हैं, that will determine the thing. Chinese है ना, चाइनीज़ बड़े सियाने हैं, वो जनाब एक ही बात कर रहे हैं, ठीक है जी। आ, और इंडिया, आप देखिए इंडिया चीन चीन के बारे में क्या बात कर रहा है कि भाई ट्रेड एंड कनेक्टिविटी को इन्हेंस करें, ट्रांजिट ट्रेड को सपोर्ट करें, कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट्स लेके आएँ, sovereignty and territorial integrity of SCO member states को करें। चाइना को भी पैगाम दे गए हैं कि यार ये ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਵੜ ਗਏ ਹੋ ਨਾ, आगे अंदर आके टेरिटरी में एंटर हो गए हो, this is not as per ये जो है ना आप territorial integrity of SCO member की ये नहीं है, आप इससे पीछे हट जाएं। सो ये वो चीज़ें हैं जिसको उन्होंने टाइम एंड अगेन वो कर रहे हैं। uh, और मज़े की बात है कि when it comes to the international community को अपनी सॉफ्ट साइड दिखानी होती है तो they will say support to the Afghan people. मैं समझता हूँ this was a very excellent platform. Pakistan को मुझे नहीं पता पाकिस्तान की तरफ से वहाँ कौन ज्वाइन कर रहा है। I think जो हमारे नेशनल सिक्योरिटी ऑफिस के वो लोग होंगे वही ज्वाइन कर रहे होंगे, और क्योंकि हमारे पास और कोई बंदा नहीं है, हम हम नहीं समझते कि हमारे पास बंदे मौजूद हैं, क्योंकि हम लोगों पे ट्रस्ट नहीं करते, हम लोगों पे ट्रस्ट ही नहीं करते, हमें परवाह ही नहीं है, हम हम एन एस ए बनाना ही नहीं चाहते ये, क्योंकि एन एस ए को बहुत सारी पावर्स देनी पड़ती हैं। जब एन एस ए को पावर्स देनी पड़ती हैं और फिर उसके लिए आपको ट्रस्टेड बंदा चाहिए, जो ट्रस्टेड बंदा कौन सा होगा, फ़ौज में से होगा, सिविलियन में होगा, क्या होगा। अगर आप फ़ौजी को बिठाते हैं वो उसके और चैलेंज है, सिविलियन को बिठाएंगे तो वो हो सकता है वो बहुत ही अपना ख़ास बंदा चाहिए। सो हमें हमारी ये जो ये जो इंस्टीट्यूशनल ये जो टसल है ना, ये ख़त्म नहीं हो रही। जब तक ये ख़त्म नहीं होगी, हम अपने घर में भी we are in we are unable to deliver, regionally and globally भी we are unable to deliver. So ये हमें चीज़ें।
चलिए अब वीडियो ख़त्म करते हैं, बात समझ में आ गई। और बिल्कुल ये बात सही है, बेसिकली बात ट्रस्ट की नहीं है, आप लोग हैं एक नंबर के धोखेबाज, बेईमान और सिर्फ अपना अपना चाहने वाले, इसीलिए आप लोग एक दूसरे पर ट्रस्ट नहीं कर सकते। पिछले वाले जो आपके एनएसए थे, मोईद मोईद जो भी थे, वो भी डुअल सिटीजनशिप थी उनके पास, वो अमेरिकी नागरिक थे और पाकिस्तान का भी था। हमारे यहाँ कोई भी डुअल सिटीजन वाला इतने बड़े पद पर नहीं बैठ सकता, ये हमारे स्ट्रिक्ट पॉलिसी है। और देखिए पाकिस्तान आइसोलेट हो चुका है, आप ये बात मानिए। जिन पाकिस्तानियों को लगता है कि नहीं नहीं पाकिस्तान तो सुपर पावर है और एटॉमिक पावर है और ऐसा है और वैसा है, कोई फ़ायदा नहीं है इसका, कोई फ़ायदा नहीं है इसका। दुनिया में बड़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग्स होती हैं, उन मीटिंग्स में आप नहीं हो। दुनिया के बड़े इंपॉर्टेंट ग्रुप्स हैं, वहां पर आप नहीं हो। बताओ एससीओ जिसमें आप हो, मेंबर हो, और वहां पर आपका एनएसए ही नहीं है, एनएसए लेवल की बातचीत चल रही है। क्या पॉलिसीज हैं आपकी? ये ये है इंटरनेशनल पॉलिसीज, ये है इंटरनेशनल रिलेशन की पॉलिसीज। इससे बेहतर तो हम समझते हैं यार, फ्रीलांसिंग का काम दे दो, मैं इंटरनेशनल रिलेशन तुम्हारे देख लूंगा पाकिस्तानियों, हाँ लेकिन पैसे मोटे लूंगा यार और डॉलर में लूंगा, लेकिन ईमानदारी से काम करूंगा। खैर ये तो मजाक की बात हो गई, ये तो पॉसिबल नहीं है। लेकिन मैं ये बताना चाहता हूं कि भाई हर पाकिस्तानी ये कहता है कि अमेरिका साजिश कर रहा है, ये साजिश कर रहा है, भारत है, इजराइल है, यहूद है, निसारा है, ऐसा है वैसा है। सवाल यह है कि बाकी क्या कर रहे हैं उससे कोई मतलब नहीं होना चाहिए। सवाल यह है कि आप क्या कर रहे हैं, आपने कौन सी नई पॉलिसी बनाई है अफगानिस्तान के लिए, आप इंटरनेशनल फोरम्स पर जाते हैं तो आपके पास क्या कुछ है प्लान। हर जगह कश्मीर का वही घिसा पिटा राग जो 76 ईयर से आप कर रहे हैं वही अभी भी जारी। आपने कोई नई प्लानिंग नहीं की है, कोई नई पॉलिसीज नहीं बनाई है, कोई नई चीज लेकर नहीं आए हैं, कोई नया आइडिया लेकर नहीं आए हैं। आप स्टक हो चुके हैं 76 इयर्स पहले वाले टाइम लूप में। आप देख लीजिए, आप डिटोरिएट हो रहे हैं, आप खराब से खराब होते जा रहे हैं। दुनिया के देश प्रोग्रेस करते हैं, वो कुछ अच्छा करते हैं, आप खराब से खराब होते जा रहे हैं। और आपके कर्म ऐसे हैं, हम छोड़ेंगे नहीं, ये बात याद रखिए। जैसा कर्म आप हमारे खिलाफ करेंगे, हम तो आपको बेनकाब करके रहेंगे। और मैं फिर कहता हूं, ये सारी जो कवायद हो रही है, आप फिर से एफएटीएफ के लिस्ट में जाने वाले हैं, यकीन मानिए। आज जाएं, छह महीने बाद जाएं, साल भर बाद जाएं, दो साल बाद जाएं, जाएंगे जरूर आप फिर से। माहौल फिर से बन रहा है, सारे काम आपके यहां हो रहे हैं, फंडिंग हो रही है, टेररिज्म हो रही है, सब कुछ, और आप कंट्रोल नहीं कर पा रहे। तो टर्की के साथ साथ आपका नंबर लगने वाला है, टर्की का तो लग चुका है, आप निकल आए थे, साल डेढ़ साल इंतजार कीजिए, फिर आप जाने वाले हैं, फिर आप कहेंगे कि किसी ने ये बात कही थी। एससीओ का प्लेटफॉर्म बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, इसमें चाइना है, इसमें हम हैं, इसमें और भी कई देश हैं, इसमें ईरान है पड़ोस में आपके, और आप जो हैं उसमें गायब हैं। और आप कहें कि जी सब मिलके हमें आइसोलेट कर रहे हैं। अरे खुद को आपने आइसोलेट किया हुआ है, आपको पता ही नहीं है कि पाकिस्तान चला कौन रहा है। शहबाज शरीफ चला रहे हैं, नवाज शरीफ चला रहे हैं, जरदारी चला रहे हैं, आसिम मुनीर चला रहे हैं, आईएसआई चला रही है, कौन चला रहा है पाकिस्तान? और दुनिया के देश भी ये बात समझ रहे हैं। करें करें तो किससे बात करें भाई, सब अपना अपना डेन लेके बैठे हुए हैं। खैर चीमा साहब, आपकी फ्रस्ट्रेशन मैं समझ सकता हूं, आप फ्रस्ट्रेट हो रहे हैं, आपको लग रहा है कि इंडिया जो है वो चढ़ता जा रहा है, घिरता जा रहा है, शिकंजा कसता जा रहा है, और आप बेबसी लाचारी में बस फंसे हुए हैं। और यकीन मानिए आप कुछ कर भी नहीं पाएंगे। इंडिया के सिर्फ और सिर्फ एक डिमांड है, टेररिज्म खत्म करिए। और जब तक टेररिज्म आप खत्म नहीं करेंगे, अब उस मुकाम पे आप पहुंच चुके हैं जहां पर भारत आपके साथ कोई रिलेशन नहीं रखता। आप comment करके बताएं। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।